भारत स्वच्छ अभियान में राज्य में वाड़ी नब का 30 नंबर तो आया, लेकिन सड़कों पर आज भी कचरे के ढेर दिखाई देते हैं। बीते चार साल में करोड़ों रुपए खर्च करने के बावजूद कुछ सड़कें बदहाल हुई है। नगर परिषद की ओर जाने वाले चतुर्भुज लेआउट के ट्रांसपोर्ट की सड़कें खस्ता हाल बनी है। मानो बारिश में तो सड़कों पर जल जमाव से बुरे हाल होते। इस समस्या पर मुख्याधिकारी जुम्मा प्यारे वाले हल निकालेंगे ऐसा बोला जा रहा था, लेकिन वाड़ी की समस्या पर तीन साल होते आ रहे हैं, प्यारे वाले कुछ नहीं कर सके, जिसके कारण वाड़ी की समस्या जैसी थी वैसी ही है। शहर में दिन रात सफाई कर्मचारी वाड़ी शहर को स्वच्छ करने में लगे हैं, लेकिन शहर स्वच्छ नहीं हो पा रहा है। 2020 के भारत स्वच्छ अभियान में भी हिस्सा लिया, जिसके लिए शहर के निरीक्षण के लिए टीम भी आकर गई, लेकिन शहर में देखा जाए तो सड़कों पर कचरे के ढीग दिखाई दे रहे हैं। इस प्रमुख समस्याओं की ओर मुख्याधिकारी जुम्मा प्यारे वाले की अनदेखी हो रही है। ट्रांसपोर्टरों को परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। माल लद कर आने वाले ट्रकों को गड्ढों से दुर्घटनाओं का डर है। ट्रांसपोर्टर टैक्स तो अदा करते हैं, लेकिन नब सड़कों को नहीं सुधार रही। नगर परिषद कार्यालय की ओर जाने वाली सड़क पर ही गड्ढे में सड़क है। शिवाजी नगर चतुर्भुज layout, Charde layout, Shiva complex transport क्षेत्र की सड़कें भी बेहाल है। बदहाल सड़कों के कारण यहां पर आने वाले भारी वाहन के साथ ट्रांसपोर्टरों को भारी समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है। करोड़ों रुपए की सड़कें वाड़ी में निर्माण हुई हैं, लेकिन शिवाजी नगर व ट्रांसपोर्ट की सड़कें आज भी विकास से अछूती रही है। वहीं शिला देवी कॉम्प्लेक्स से काटोल रोड की ओर जाने वाली सड़क पर भारी यात्री गड्ढे पड़ने से वाहन चालकों को तथा आवागमन को भारी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। शिवाजी नगर के नागरिकों ने बताया कि बीते 30 साल से यहां निवास कर रहे हैं, लेकिन मूलभूत सुविधा मुहैया नहीं कराई गई है। इस संदर्भ में जानकारी के लिए मुख्याधिकारी जुमा प्यारे वाले को फोन पर संपर्क करने पर उन्होंने फोन रिसीव नहीं किया। BCN news के लिए वाड़ी से।